नमस्कार साथियों, Saraswati Career Point में आप सभी का स्वागत है। उत्तराखंड सामान्य ज्ञान में हमारा उत्तराखंड के इतिहास संबंधी पाठ चल रहा था, ठीक है। इससे पहले हमने एक पार्ट पंवार वंश का दे दिया है। आज हम चंद वंश के बारे में कुछ जिक्र करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट को ही लेके चलेंगे, ठीक है। ज़्यादा डीपली नहीं और ज़्यादा शॉर्ट भी नहीं, बस एग्जाम के हिसाब से, ठीक है। सो पहला वाला आपको अच्छा लगा होगा, दूसरा वाला भी आपको चंदकाल का जो वीडियो दे रहे हैं ये भी आपको अच्छा लगेगा। अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे, लाइक करेंगे और उन्हें भी रिकमेंड करेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं चंद साम्राज्य के बारे में। चंद वंश की स्थापना के संबंध में बहुत लोगों का अलग अलग मत है। कई लोग थोहर चंद को मानते हैं, पर साक्ष्य के आधार पर 700 ईस्वी में सोमचंद ने चंद वंश की स्थापना की थी, ठीक है। सोमचंद शिव के उपासक थे। झूसी प्रयाग से आया हुआ था। ब्रह्मदेव की बेटी से इनकी शादी की। चंपावत में राजबुंगा का किला बनवाया इन्होंने, ठीक है, जिसका आकार अंडा आकार है। दुनाकोट के राजा थे जो राउत राजा, उनसे पहला युद्ध किया था चंद ये सोमचंद ने और उसे हराया था। अपने किले की रक्षा के लिए उन्होंने चराल का गठन किया और जो चराल थे उसमें बोरा, कारकी, तड़ागी और चौधरी थे, ठीक है। चौथानी ब्राह्मण की नियुक्ति की। सोमचंद एक मांडलिक राजा था और तत्कालीन डोटी नरेश जयदेव मल को कर दिया करता था। इनके बाद इनका पुत्र आत्मचंद 721 से 740 तक यानी दूसरा राजा बना, जो कत्यूरियों का भांजा था। और उनके बाद फिर पूर्णचंद 741 से सात सौ अट्ठावन तक तीसरा राजा। चंद वंश का चौथा राजा था इंद्रचंद, सात सौ अट्ठावन से सात सौ अठहत्तर तक इनका कार्यकाल। इन्हें घमंडी राजा भी कहा गया। इन्होंने रेशम का कारखाना खोला, ठीक है, और रेशम बुनकरों को बसाया अपने साम्राज्य में और उनका जो रेशम बुनकर है उन्हें पटवा कहा जाता है। और एक पटरंग वाली प्रथा इन्होंने ही शुरू किया था, ठीक है। इनके बाद फिर पांचवा राजा संसार चंद बनता है, छठा सुधाचंद, सातवां हमीरचंद या हरिचंद। आठवां राजा बीणाचंद था जो आठ सौ छप्पन से आठ सौ उनसत्तर तक रहा। उसके बाद जो ये बीणाचंद थे ये भोग विलासी राजा था और इसी के कार्यकाल में यानी इसी के शासनकाल के बाद कुमाऊं में खसों ने कब्जा कर लिया था और 200 साल तक खसों का साम्राज्य रहा यहाँ पे। 200 वर्ष खस शासन काल में पहला खस राजा था बिजड़ और अंतिम खस राजा था सोनपाल, ठीक है, सोपाल या सोनपाल नाम मिलेगा, ठीक। उसके बाद वीरचंद नौवे राजा आए थे चंदवंश में, एक हज़ार पैंसठ से एक हज़ार अस्सी के बीच में इनका कार्यकाल रहा। इन्होंने पुनः चंदवंश की स्थापना की और इनके सेनापति का नाम था श्री सोन खड़ायन, ठीक है, खड़ायत था। राजबुंगा के किले में इसने अभिषेक, राज्याभिषेक किया अपना, ठीक। दसवां राजा रूपचंद जो आपका एक हज़ार अस्सी से एक हज़ार तिरानबे के बीच। ग्यारहवां लक्ष्मीचंद, बारहवां धर्मचंद और तेरहवां कर्मचंद। ये प्रथम है और द्वितीय भी आएँगे अभी। चौदहवां राजा कल्याण चंद, पंद्रहवां राजा निर्भय चंद या नामी चंद, सोलहवां नरचंद। सत्रहवां राजा नानकी चंद था और ग्यारह सौ सतहत्तर से ग्यारह सौ पिचानबे तक इनका कार्यकाल रहा। अशोक चल का आक्रमण ग्यारह सौ इक्यानबे में नानकी चंद के काल में रहा और ये जानकारी गोपेश्वर और बाड़ाहाट के त्रिशूल लेख से प्राप्त होता है। अठारहवां राजा था रामचंद, जो ग्यारह सौ पिचानबे से बारह सौ पाँच तक रहा और फिर उन्नीसवां राजा भीष्मचंद बारह सौ पाँच से छब्बीस तक और बीसवां, उन्नीस के बाद बीसवां राजा मेघचंद बारह सौ छब्बीस से बारह सौ तैंतीस तक। इक्कीसवां राजा राजा होगा ध्यानचंद, जो बारह तैंतीस से इक्यावन तक रहा और फिर बाईसवां पर्वतचंद बारह सौ इक्यावन से बारह सौ इकसठ तक। तेईसवां राजा थोहरचंद बारह सौ इकसठ से बारह सौ पिछहत्तर तक। बहुत सारे लोग थोहरचंद को ही चंदवंश का संस्थापक मानते हैं, पर ये तेईसवें नंबर का राजा है, ठीक है। चौबीसवां है कल्याण चंद द्वितीय, जो बारह सौ पिछहत्तर से बारह सौ छियानबे तक राजा रहता है शासन। पच्चीसवां राजा त्रिलोक चंद, जो बारह सौ छियानबे से तेरह सौ तीन तक रहा। छखाथा परगना जीता था इसने नैनीताल से, नैनीताल में, ठीक है। और भीमताल में किले का निर्माण करा था त्रिलोक चंद ने, ठीक। उसके बाद सत्ताईसवां डमरू चंद तेरह सौ तीन से इक्कीस तक, फिर छब्बीस के बाद सत्ताईसवां धर्मचंद तेरह सौ इक्कीस से तेरह सौ चौवालीस तक। अट्ठाईसवां राजा अभयचंद तेरह सौ चौवालीस से तेरह सौ चौहत्तर तक। पहला चंद शासक जिसने अपने अभिलेख उत्तीर्ण करवाए तो ये अभयचंद थे, ठीक है। अपने अभिलेख उत्कीर्ण कराए थे अभयचंद ने, ठीक। बाकी चंद जो जिनका मैं सिर्फ नाम ले रहा हूँ, इनके कुछ ज़्यादा डिटेल कहीं से नहीं मिले, तो क्रम में हम इनको जानते कि इनका कार्यकाल यहाँ तक रहा था। उनतीसवां राजा गरुड़ ज्ञानचंद था और इसी को जो ये अठारह सौ तेरह सौ चौहत्तर से तेरह चौदह सौ उन्नीस तक इनका कार्यकाल रहा। सर्वाधिक अवधि तक जो चंद राजा बना रहा, ये पैंतालीस वर्ष तक शासन किया तो ज्ञानचंद ने, और इसे गरुड़ की उपाधि दिया था, ठीक है, किन्होंने, तुगलकों ने। दिल्ली जाने वाला पहला चंद शासक था जो तुगलक वंश के शासनकाल में गया था, ठीक है, फिरोज शाह तुगलक के दरबार में। कई लोग इसे मोहम्मद तुगलक बोलते हैं, पर फिरोज शाह के समय समय के टाइम के हिसाब से, ठीक। तुगलक तुगलकों ने गरुड़ की उपाधि दी और ये पहला शासक था जिन्होंने अपना राजकीय चिन्ह भी गरुड़ बनाया था, ठीक है। वैसे चंद साम्राज्य का राजकीय चिन्ह गाय है और गरुड़ चंद ने अपना गरुड़ बनाया था अलग से। इसका सेनापति का नाम नीलू कठायत था, ठीक है। नीलू कठायत को कुमैया खिल्लत की उपाधि दी गई थी, ठीक है। नीलू कठायत का दुश्मन श्री जस्सा कमलेखी था।
इनके बाद तीसवां राजा हरिचंद हरि, हरिहर चंद बना था, जो चौदह सौ उन्नीस से बीस तक रहा। फिर एक इकतीसवां राजा आता है उद्यान चंद चौदह सौ बीस से इक्कीस तक। यह गरुड़ ज्ञानचंद का पोता था। एक साल का कर माफ़ किया इसने। कत्यूरी राजा की बेटी से विवाह किया इसने। चंपावत के बालेश्वर मंदिर का निर्माण कराया उद्यान चंद ने, ठीक है। चंपावत में जो बालेश्वर मंदिर है उसका निर्माण उद्यान चंद ने कराया था। बालेश्वर मंदिर निर्माण में गुजरात के ब्राह्मण कुंज शर्मा तिवारी का महत्वपूर्ण योगदान रहा। तो याद रखना कि बालेश्वर मंदिर के निर्माण में किसका योगदान रहा, तो या किस ब्राह्मण का योगदान रहा, तो ये कुंज शर्मा तिवारी का, ठीक है। ये मूल रूप से गुजरात के थे। इनके बाद बत्तीसवां राजा आत्मचंद द्वितीय, जो 1421 से 22 तक, और फिर तैतीसवां हरिचंद, हरिहर चंद द्वितीय 1422 से 23 तक। चौंतीसवां राजा विक्रमचंद 1423 से सैंतीस तक। बालेश्वर मंदिर से कुंज शर्मा तिवारी के नाम का ताम्रपत्र पत्र और उद्यान चंद का कार्य पूरा करवाया था इसने, ठीक है। तो जो बालेश्वर मंदिर में जो काम अधूरा रहा था उसे पूर्ण किसने कराया? विक्रम चंद ने, ठीक। पैंतीसवां राजा भारतीय चंद, जब भारतीय चंद है ये चौदह सौ सैंतीस से पचास के बीच में राजा बना था। समस्त जातियों को, जातियों की एक सेना बनाने वाला पहला शासक, ठीक है। डोटी से बारह वर्षीय युद्ध लड़ा था और जीता भी था, ठीक है, भारती चंद ने। ये पहला स्वतंत्र शासक था चंदवंश का, और नायक जाति की उत्पत्ति भारती चंद के काल में ही हुआ था। और जो नायक जाति की स्त्री थी इन्हें कटकाली नाम से जाना जाता था। और जो भारती चंद था इसकी मृत्यु चौदह सौ इकसठ में हुआ। और फिर अगला छत्तीसवां राजा आया रतन चंद, चौदह सौ पचास से चौदह सौ अट्ठासी तक इसका शासनकाल था। चंपावत के खेती खान ताम्रपत्र में उल्लेख है इसका, ठीक है। चंदों का इसने जो रतन चंद है इसने चंद काल में पहला भूमि बंदोबस्त कराया था, ठीक। पुनः डोटी से युद्ध किया इसने और नागमल का विद्रोह भी इसी के काल में हुआ, ठीक है। और इसी ने यानी रतन चंद ने सोर भी जीता था, ठीक है। डोटी से इसने पुनः युद्ध किया और नागमल का विद्रोह भी रतन चंद के काल में हुआ और सोर भी जीता था। सोर मतलब पिथौरागढ़, ठीक। जो नागमल था ये डोटी नेपाल का ही एक विद्रोही था, ठीक है। सैंतीसवां राजा बनता है कीर्तिचंद, चौदह सौ अट्ठासी से पंद्रह सौ तीन तक। गुरु नागनाथ संप्रदाय यानी नाग संप्रदाय, नाथ संप्रदाय से था ये कीर्तिचंद, ठीक है। प्रथम चंद शासक जिसने गढ़वाल पर आक्रमण किया ये कीर्तिचंद था। इसने अजय अजय पाल को हराया था। कुमाऊं गढ़वाल का बॉर्डर जो देगाहट निर्धारित किया था इसी कीर्तिचंद ने, ठीक है। जब पहला युद्ध में ये जीत गया था, दूसरे युद्ध में फिर ये स्वयं हार गया था अजय पाल से, ठीक। अड़तीसवां राजा प्रताप चंद आया, 1503 से सत्रह तक रहा था। फिर उनचालीसवां राजा ताराचंद 1570 से तैतीस तक।
चालीसवां राजा आया था मानिक चंद पंद्रह से बयालीस तक। सूरवंश के विद्रोही खवास खां को शरण दी थी मानिक चंद ने, ठीक है, पंद्रह में। इस राजा का उल्लेख अब्दुल्ला की तारीख ए दाऊदी में किया गया है। तो याद रखना, जो तारीख ए दाऊदी के लेखक हैं अब्दुल्ला, इन्होंने मानिक चंद के क्या किए, उल्लेख किया, ठीक है, अपने ग्रंथ में। तो याद रखना। और ये जो सूरवंश था, शेरशाह सूरी के समय में पड़ा था दिल्ली सल्तनत के टाइम पर, तो, तो उस समय, माफ़ कीजिए, ये मुगल के टाइम पर था सूरवंश, ठीक है। हुमायूं को हराने के बाद जब शेरशाह सूरी ने दिल्ली पे कब्जा कर लिया था तो उसी समय की बात है, ठीक है, पंद्रह सौ इकचालीस में। तो खवास खां विद्रोही था, वो कहाँ भाग के आया था, कुमाऊं भाग के आया था, उस मानिक चंद ने इसे सहयोग किया था, मैंने अपने यहाँ संरक्षण दिया था। और इसका उल्लेख किसने किया है, दाऊदी ने, ठीक है, तारीख ए दाऊदी में अब्दुल्ला ने किया है। कल्याण चंद तृतीय पंद्रह सौ बयालीस से पंद्रह सौ इक्यावन तक इसका कार्यकाल है और ये इकचालीसवां राजा है। बयालीसवां राजा है पूर्णचंद या पुनीचंद, ठीक है, पंद्रह सौ इक्यावन से पचपन तक का कार्यकाल है। तैतालीसवां राजा है भीष्मचंद पंद्रह सौ पचपन से साठ तक। और ताराचंद उनचालीस के बेटे बालों को गोद लिया, यानी जो एक ताराचंद था उसके बेटे को इसने गोद ले लिया था, ठीक है, जो उनचालीसवें नंबर का राजा था और तो उसी के बेटे को गोद लिया था भीष्मचंद ने, ठीक है। राजधानी आलमनगर ले गया, ठीक है, और कहते ना कि राजधानी जो चंपावत से आलमनगर यानी अल्मोड़ा जिसने हस्तांतरित किया था वो भीष्मचंद थे, और इसने खगमरा के किले का निर्माण भी कराया, ठीक है, लेकिन ये अधूरा काम किया और इसको पूरा मतलब इस काम को पूरा किया था बालो कल्याण चंद ने, ठीक। और एक खस सरदार था गजुआ, कहीं पर आपको ये खज बुड़िंगा द्वारा खज बुड़िंगा भी नाम मिलेगा, कहीं पे गजुआ नाम मिलेगा, ये दोनों एक ही है, ठीक है। ये खस सरदार था, इसने भीष्मचंद की हत्या कर दी थी। चौवालीसवां राजा बालो कल्याण चंद पंद्रह सौ साठ से अड़सठ तक, इसने अल्मोड़ा की स्थापना की पंद्रह सौ तिरसठ में। नेल पोखर में महल बनाया जो वर्तन आजकल जो पलटन बाजार है, ठीक है। गंगोली के मड़कोटी राजा नारायण चंद को युद्ध में पराजित किया था बालो कल्याण चंद ने, ठीक है। इसकी पत्नी डोटी के राजा हरिमल की बहन थी। दहेज में इसने इसको सोर राज्य मिला था, यानी बालो कल्याण चंद को दहेज में सोर राज्य। अब आता है पैंतालीसवां राजा रुद्रचंद, पंद्रह सौ अड़सठ से सतानबे तक इनका कार्यकाल रहता है। हुसैन खां टुकड़िया का तराई क्षेत्र पर अधिकार किया इसने, ठीक है। हुसैन खान टुकड़िया यानी जो तराई क्षेत्र पर अधिकार था इसी के काल में किया था और इसने वहां पर दोबारा कब्जा कर लिया था। अकबर का बुलावा आया और लाहौर में भेंट करने ये पंद्रह सौ अट्ठासी में गया था, ठीक है।
जब ये रुद्रचंद ने अपनी वीरता से तराई को जीत लिया था तो इसके वीरता से प्रसन्न होकर या प्रभावित होकर अकबर ने इसे बुलावा भेजा था और ये इसे मिलने लाहौर गया था, ठीक है, पंद्रह सौ अट्ठासी में। अकबर को तिब्बती या कस्तूरी घोड़े आदि तोहफे दिए थे किसने? रुद्रचंद ने, ठीक। अकबर के कहने पर नागौर की लड़ाई में हिस्सा लिया, तो याद रखना नागौर की लड़ाई में हिस्सा लेने वाला चंद शासक कौन था? रुद्रचंद, ठीक है। तराई भाबर का पक्का इंतजाम रुद्रचंद ने किया था और रुद्रपुर शहर बसाया अपने नाम से, ठीक है। बीरबल से इसके अच्छे संबंध थे और कई लोग कहते हैं इसके पुत्र से कहते हैं, कई लोग बीर, बीरबल से कहते हैं, तो दोनों से ही इसके क्या थे? अच्छे संबंध थे। सेनापति पुरुषोत्तम पंत था और जिसने सीरा जीता था, सीरा मतलब अस्कोट डीडीहाट वाला क्षेत्र, ठीक है। ग्वालदम यानी बघालगढ़ का युद्ध पंद्रह सौ इक्यासी में हुआ था, जिसमें बलभद्र शाह और सुकुल देव के बीच में हुआ था, ठीक है। इस युद्ध में पुरुषोत्तम पंत मारा गया। जो ग्वालदम या बगालगढ़ बगा बधाणगढ़ का युद्ध था इक्यासी का, ये युद्ध यह जीत तो गया था, लेकिन दुर्भाग्यवश जो इसका सेनापति था पुरुषोत्तम पंत, ये मारा जाता है, ठीक। अंतिम कत्यूरी राजा सुकाल देव की हत्या की थी, ठीक है, किसने? रुद्रचंद ने, ठीक। और आगे देखें इसी में सुकाल देव की हत्या की और इसके साम्राज्य का वर्णन विलियम फिंच ने भी किया। यह क्या था? एक अमेरिकी दार्शनिक था, दार्शनिक आपको एक घूमने फिरने वाला इतिहासकार था, इन्होंने भी की है, ठीक है। युवाओं को संस्कृत शिक्षा के लिए बनारस, काशी, बनारस भेजा था और कश्मीर भेजा था। जो अपने साम्राज्य के अंदर के जो युवा थे उनको, उनके अंदर शिक्षा का प्रचार प्रसार करने के लिए संस्कृत शिक्षा के लिए बनारस भेजा और कश्मीर भेजा था रुद्रचंद, ठीक है। और इसने पुस्तक लिखी धर्म निर्णय नाम से। अल्मोड़ा में मल्ला महल बनवाया था रुद्रचंद ने, ठीक है। और इसका पुत्र शक्ति गुसाई, जो जिसे कुमाऊं का धृष्टराज, धृतराष्ट्र कहते हैं, और लक्ष्मी चंदा, ठीक है। ये जन्मांध था शक्ति गुसाई, इसीलिए कुमाऊं का धृतराष्ट्र कहा जाता है। और सारा प्रशासनिक कार्य यही करता है। उसके बाद फिर लक्ष्मी चंद उसका दूसरा पुत्र। छियालीसवां राजा लक्ष्मी चंद पंद्रह सौ सतानबे से सोलह सौ इक्कीस तक शासन करता है। मानसा का समकालीन था ये, पंवार वंश का राजा मानसा के समकालीन था, ठीक। ग्वालदम पर सात बार असफल आक्रमण किया था इसने, मानसा के साम्राज्य में सात बार इसने असफल आक्रमण गढ़वाल पे किया था, ठीक है। आठवें बार थोड़ा सा ये कहते हैं ना कि अल्प सफलता मिल जाती है तो फिर खुशी के मारे ये और मतलब एक ना जश्न मनाता है। और उस अल्प सफलता में गढ़वाल के जो सेनापति था खतड़ सिंह मारा जाता है और उसी के उपलक्ष्य में कुमाऊं में ये खतड़वा त्यौहार मनाता है, ठीक है। अभी वर्तमान में भी खतड़वा त्यौहार मनाया जाता है, लेकिन ये खतड़वा त्यौहार जो गाय हैं उनके सुरक्षा के लिए और बनाया जाता है, ठीक है। इसको कई जगह पर गै त्यौहार या गाय त्यौहार त्यौहार भी कहा जाता है। गढ़वाल पर सात बार आक्रमण किया और ठीक है। इसने शालबुंगा का किला बनाया था, ठीक है। और इसका एक नाम है लखुली बिराल, ठीक है। लक्ष्मी को लखली बिराल नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ये यहाँ पर है आठवां जो प्रयास किया था उसने ग्वालदम के युद्ध में, तो उसमें गढ़वाल का सेनापति खतड़ सिंह मारा गया था और उसी के उपलक्ष्य में कुमाऊं में खतड़वा त्यौहार मनाया जाता है। दो कचहरियों का निर्माण किया, न्योली और बिस्टाली, ठीक है। न्योली और बिस्टाली नामक दो कचहरियों का निर्माण कराया था लक्ष्मी चंद ने, ठीक है। इसमें क्या था कि न्याय के लिए आपको अपना पक्ष रखना पड़ता था। इसने जहांगीर से भेंट की थी, ठीक है। और तुझी के तुजुक ए जहांगीरी में नाम है, मतलब कि जो लक्ष्मी चंद है इन्होंने जहांगीर से भेंट की और तुजुक ए जहांगीरी में भी इनका नाम वर्णन है, ठीक है। इनके पुत्र थे दिलीप चंद, तिरमल चंद, नारायण चंद और नीला गोसाई। अगला सैंतालीसवां राजा दिलीप चंद है जो 1621 से 1624 तक राजा बनता है। ये क्षय रोग से मरने वाला चंद राजा है, ठीक है। इसे टीबी बीमार से मर गया था, क्षय रोग टीबी को बोलते हैं, ठीक है। अड़तालीसवां राजा विजय चंद, ये 1624 से 25 के बीच में। वास्तविक शक्ति सकरामकार की पीरू गोसाई विनायक भट्ट के पास था, ठीक है। ये एक नाम मात्र का राजा था, ठीक है। और इसके चाचा नीलू गोसाई की आंखें निकलवा दी गई थी, ठीक है। इनके अंदर जैसे कहते हैं ना कि षड्यंत्र हो गया तो इन्हीं के जो सेनापति हैं या कोई और एक कहते हैं कि जो शक्तिशाली मतलब राज दरबारी है, उन लोगों ने एक षड्यंत्र रच के इनके अपनों के बीच में ये प्रपंच रचा और जो उसी के चाचा थे नीला गोसाई, उसकी आंखें निकलवा दी थी। तिरमल चंद गढ़वाल का श्याम शाह कहलाता है। वह नारायण चंद जो डो जो तिरमल चंद था ये गढ़वाल भाग गया था, ठीक है। तो श्याम शाह, श्याम शाह माफ़ कीजिए, श्याम शाह कहा जाता है, मतलब जो श्याम शाह है और इधर अपने गढ़वाल में उनके यहाँ, और उनका जो दूसरा जो चंदवंश का दूसरा, माफ़ कीजिए, माफ़ कीजिए थोड़ी सी यहाँ पे मिस्टेक हो गई, आप दोबारा से बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। तिरमल चंद गढ़वाल को भाग गया था, श्याम शाह गढ़वाल का राजा था, और नारायण चंद जो डोटी को भाग गया था, ठीक है, क्योंकि जब विजय चंद राजा बना तो षड्यंत्र इतना ज़्यादा हो गया कि वो अपने ही जो राजकुल के लोग हैं उनकी हत्या करवाना या उनके लिए प्रपंच रचना शुरू कर दिया था, ठीक है।
इसने मल्ला महल के दरवाजों का निर्माण कराया। कहने का मतलब जो मल्ला महल अल्मोड़ा है तो उनके दरवाजों का निर्माण कराया, ठीक है। और इसका भी यानी विजय चंद का भी षड्यंत्र करके हत्या करवा दिया गया था। उनपचासवां राजा तिरमल चंद बनता है 1625 से 38 तक, ठीक है। कार्की व विनायक को मरवाया था इसने, ठीक है। पीरू को देश निकाला दे दिया था, जो पीरू गोसाई इसका मतलब कहते हैं ना कि सहयोगी होता है। जब तिरमल चंद गढ़वाल में था तो वहाँ पर इसको बहुत सहयोग करता है। तो जब वापस आता है तो कहता है, जब इसको लगता है कि यहाँ पे षड्यंत्र हो सकता है तो ये सभी लोगों को जो जिन पे ज़्यादा डाउट था उनको उनकी हत्या करवा देता है, लेकिन पीरू गोसाई को ये देश निकाला दे देता है, ठीक है। नीलू कठायत के वंशज की खोज कराई और कर्ण खरायत को रसोई का दरोगा नियुक्त किया, ठीक है। एक कर्ण खरायत नाम का व्यक्ति था, इसे रसोई दरोगा बनाया क्योंकि बहुत सारा षड्यंत्र हो रहा था, पता नहीं कहाँ पर कौन जहर का उपयोग करे, तो उसने पूरी की पूरी व्यवस्था चेंज कर दी थी। किसने? तिरमल चंद ने, ठीक है। जागेश्वर में इस चंद वन राजा की मूर्ति है, ठीक है। तिरमल चंद की जो एक मूर्ति है ये जागेश्वर में है, और साथ में अन्य राजा है दीपचंद है, इसकी भी मूर्ति जागेश्वर में, में है, ठीक है। महापति शाह से कोसी का युद्ध 1635 में की थी, ठीक है। महिपति शाह ये गढ़वाल का राजा था और इसके साथ कोसी का युद्ध हुआ था 1635 में तिरमल चंद का। पचासवें राजा था बाज बहादुर चंद, सोलह सौ अड़तीस से अठहत्तर तक राजा बना। ये नीला गोसाई का पुत्र था, ठीक है। बाज बहादुर चंद नीला गोसाई का पुत्र था। तिरमल तिरमल चंद ने खोज करके जो उस समय धर्माधिका धर्माकर तिवारी के यहाँ पर इसको संरक्षण दिया था, तो वहाँ से ये लेके आके राजा बनाता है, ठीक है। बाज बहादुर चंद ये शाहजहाँ से मिलने के लिए मुगल दरबार को में जाता है, ठीक है। और इसने तराई भाबर के क्षेत्र को अपने अधिकार में लिया और तराई का जमींदार नियुक्त किया, ठीक है। तराई का प्रबंध किया इसने, सुरक्षा के लिए बाजपुर शहर बनाया और वहाँ पर भी अपने जमींदार को नियुक्त किया, ठीक है। कुमाऊं में जजिया कर व नमक कर लगाए थे, तो बाज बहादुर चंद ने ही लगाए थे कुमाऊं में जजिया कर और नमक कर, ठीक है। ये मुगल दरबार में यानी शाहजहां से मिलने जाने वाला पहला शासक था, क्योंकि दिल्ली में शक्तिशाली राजवंश, चाहे वो दिल्ली सल्तनत से हो या फिर मुगल काल से हो, जिसका भी हुआ, तो ये जो मांडलिक राजा थे, छोटे-छोटे राजा थे, ये अपने संरक्षण के लिए उनका आसरा पाने या उनके सहयोग के लिए उनसे भेंट करने जाते रहते थे, ठीक है।
बधानगढ़ से नंदा देवी की मूर्ति लाया था, ठीक है। बधानगढ़ से ये नंदा देवी की मूर्ति लाया और अल्मोड़ा के मल्ला महल में स्थापित किया, ठीक है, बाज बहादुर चंद ने, ठीक है। और एक अन्य ऐसा ही काम ज्ञानचंद ने भी किया था, ठीक है। हूणों को हराया था, हूणों या हुणियाओं को, ठीक है। जब ये तिब्बती मार्केट में यहाँ से व्यापार होता था तो बीच में इससे जो यहाँ की जनता से या यहाँ के व्यापारी थे उनको लूट खसोट करते थे, तो बाज बहादुर चंद ने वहाँ पर युद्ध करके जो हुणिया थे उन्हें हरा कर वहाँ उनसे संधि की थी कि वो कभी भी किसी भी व्यापारी के साथ इस तरह लूट खसोट नहीं करेंगे, ठीक है। एक तकला खाल, तकला खाल किले को जीता था। तकला खाल यानी तकला कोट जो तिब्बत में व्यापारिक मंडी है वर्तमान में, तो वो उस समय एक किला के रूप में होता होगा, तो उसे जीत लिया था इसने, ठीक है। और इसने सीरती कर लगाया था, तो याद रखना कि बाज बहादुर चंद ने सीरती कर लगाया था हुणियों पर, ठीक है। और जो ये सीरती कर है नगद कर होता है। मानसरोवर यात्रियों के लिए गूढ़ भूमि दिया था बाज बहादुर चंद ने, और गूढ़ भूमि मतलब ये जो मुफ्त में दी जाने वाली भूमि, जिसका जो जिसका जो भी आय होगा वो मंदिर या यात्रियों के सेवा में लगाया जाता था, ठीक है। वह भूमि जिसे मंदिर की देखभाल के लिए पुजारियों को दान में दिया जाता था उसे गूढ़ भूमि कहते हैं, ठीक है। अपने को भगवान नारायण का स्वरूप मानता था, ठीक है। तो ये बाज बहादुर चंद अपने को भगवान नारायण का स्वरूप मानता था। उद्योग चंद ने बगावत की तो उसे उसे गंगोली भेज दिया था। तो इसका पुत्र था उद्योग चंद, तो जब इसने बगावत की तो इसे गंगोली भेज दिया था। किसने? बाज बहादुर चंद ने। बागेश्वर में पिन्नानाथ मंदिर व भीमताल में भीमेश्वर मंदिर का निर्माण बाज बहादुर चंद ने कराया था, ठीक है। पिथौरागढ़ स्थित एक हथिया देवाल, जो एक हथिया देवाल ये आपका गंगोलीहाट क्षेत्र में पड़ता है और जिसकी बनावट एलोरा के कैलाश मंदिर की तरह है, ठीक है। इसका निर्माण भी बाज बहादुर चंद के काल में ही कराया था, ठीक। जगन्नाथ मिस्त्री ने बनाया था इसे। जागेश्वर मंदिर में तांबे के पत्र चढ़वाए थे। कुमाऊं का बलबन कहा जाता है बाज बहादुर चंद को, ठीक है। इसका छाया चित्र न्यूयॉर्क के ब्रुकलिन म्यूजियम में भी है, तो याद रखना बाज बहादुर चंद का जो छायाचित्र है वो न्यूयॉर्क के ब्रुकलिन म्यूजियम में भी स्थापित है। इसका धर्म भाई था पंडित नारायण नारायण तिवारी, ठीक है। जो धर्म भाई बनाते हैं तो वो थे पंडित नारायण तिवारी। धार्मिक विचारों वाला शासक था। अंतिम समय में बुद्धि भ्रष्ट हो गया था इसका, और फिर अंतिम समय में जब इसका बुद्धि भ्रष्ट हो गया था तो इसे बूढ़ा अत्याचारी शासक कहा जा गया था। तो याद रखना बूढ़ा अत्याचारी शासक किसे कहा गया? बाज बहादुर चंद, ठीक है। उसके बाद इसका पुत्र उद्योग चंद और पहाड़ सिंह, ये दो उसके पुत्र थे। तो उद्योग चंद फिर राजा बनता है।
इक्यावनवा राजा उद्योग चंद, सोलह सौ अठहत्तर से सोलह सौ अठानबे तक इसका शासनकाल रहता है। गंगोली से आकर पहले ही वर्ष इसने बधारगढ़ पर चढ़ाई की और सेनापति मेसी साहू मारा गया इसका, ठीक है। पर्वतेश्वर और त्रिपुरा सुंदरी मंदिर का निर्माण कराया था उद्योग चंद ने, ठीक। तराई में आम के बगीचे लगाए थे उद्योग चंद ने। इसे तपस्वी शासक कहा गया। उद्योग चंद को क्या कहा गया? तपस्वी शासक, ठीक है। और जो रुद्र दत्त पंत ने इन्हें कहा गया, कहा है तपस्वी शासक। पूजा पाठ में आदि में बहुत लीन रहते हैं। डोटी के राजा देवपाल से खेरागढ़ी की संधि की थी इसने, ठीक है। और कुमाऊं में स्थायी छावनियों की स्थापना भी उद्योग चंद ने ही की थी। आंतरिक सुरक्षा और सीमावर्ती राज्यों से, राज्यों या अलग जगह के जो भी पड़ोसी साम्राज्य हैं उनसे खतरे या उनसे अपनी सुरक्षा के लिए एक कहते हैं ना कि स्थायी छावनियों का निर्माण करना शुरू कर दिया था कुमाऊं में, ठीक है। उद्योग चंद के बाद आता है ज्ञानचंद द्वितीय, सोलह सौ अट्ठानबे से सत्रह सौ आठ तक। सोलह सौ निन्यानवे में बधारगढ़ लूटा था इसने और नंदा देवी की मूर्ति लाया था ये दोबारा, ठीक है। कत्यूर में बद्रीनाथ मंदिर बनाया था इसने, ठीक है। और हवाला बाग का नौला भी बनाया था ज्ञानचंद ने। तिरपनवा राजा था जगतचंद, सत्रह सौ आठ से सत्रह सौ बीस तक। कुमाऊं का स्वर्ण का स्वर्ण काल था इसके काल में। कुमाऊं का स्वर्ण काल कहा जाता है जगतचंद के काल को, ठीक। फतेहपति शाह को हराया था इसने युद्ध में और गढ़वाल एक ब्राह्मण को दान दे दिया था। कहने का मतलब ये इतना मतलब वीर था कि इसने गढ़वाल पे युद्ध किया और गढ़वाल को जीत के किसी ब्राह्मण को दे दिया, ठीक है। तो ये कौन थे? जगतचंद थे, ठीक है। हजारों गायों का दान दिया था इसने जगतचंद ने। जुए पर करने, जो भी जुआ होता है उस पर भी कर लगाने वाला पहला शासक था ये जगतचंद। इसके जासूस का नाम था बीणेश्वर जोशी, ठीक है। इसने जो एक अपना जासूस रखा था गुप्तचर, उसका नाम था बीणेश्वर जोशी। चेचक से मरने वाला चंद राजा, ये चेचक से मारा गया था, ठीक है। और संबंधित पुस्तक यानी जगत चंद चंद्रिका इस, इस इनसे संबंधित है, ठीक है। जगत चंद जगत चंद चंद्रिका जो पद्मदेव द्वारा लिखित है। चौवनवा राजा है देवी चंद, 1720 से 1726 तक। कुमाऊं का मोहम्मद बिन तुगलक यानी एटकिंसन साहब के तहत कहा गया है, ठीक है। ये अपने बस ख्वाबों में रहता था, कहते ना कि इसकी योजना भी तुगलक की तरह थी। कुमाऊं का रंगीला बादशाह भी इन्हीं को कहा जाता है, देवी चंद को, ठीक है। विक्रमादित्य बनने की चाह रख, रखता था। बद्रीदत्त पांडे के हिसाब से जब कुमाऊं का विक्रमादित्य बनने की चाह में इसने बहुत सारे धन का व्यय किया। ताम्रपत्रों में इसे देवी सिंह भी कहा गया है, ठीक है, देवी चंद को।
अफगान सेनापति दाऊद खां को सेना प्रधान नियुक्त किया और मुगलों से टक्कर ले, लेने, ले ली, ठीक है? और सेनापति धोखा दे गया देव, देवी चंद भाग गया। कहने का मतलब कि कहते हैं कि जब इसे विक्रमादित्य बनने का शौक चढ़ा तो इसने एक सेनापति, अफगान सेनापति दाऊद खां को अपना सेना का प्रधान नियुक्त किया और मुगलों से युद्ध के लिए अपनी सेना लेकर चले गया। लेकिन जब कहते हैं कि ऐन वक्त पर दाऊद खां ने इसका साथ छोड़ दिया, इसे धोखा दे दिया और भाग गया। तो जब वो मुगलों से मिल गया, भाग गया, इसका साथ छोड़ दिया तो ये वहाँ से भाग, अब मतलब अपनी सेना लेके भाग के वापस आ गया देवी चंद, ठीक है? तो ऐसी घटना भी इसी के साथ हुई थी। रोहिल्लाओं के आक्रमण की शुरुआत इसी के समय से हुई। तो जो भी देखे ना तराई क्षेत्रों में लेके अभी रोहिल्ला पंद्रह के आसपास कटेहरों ने युद्ध किया था, लेकिन जो रोहिल्ला थे, रोहिल्लों ने इसी के काल काल में यानी सत्रह सौ के बाद से युद्ध करना शुरू कर दिया था, ठीक है। बाबा हर्षपुर हर्षदेवपुरी की समाधि काकड़ी घाट में स्थित है, ठीक है। इन्हीं के मतलब समकालीन थे बाबा हर्षदेवपुरी, ठीक है। षड्यंत्रकारी मणिकमल और पूरनमल गेड़ा ने सोते हुए देवी चंद की हत्या की थी। उसके बाद पचपनवा राजा अजीत चंद बना था, जो 1726 से उनतीस के बीच में मणिकमल और पूरनमल गेड़ा के हाथों की कठपुतली था, ठीक है। और इसी के समय यानी अजीत चंद के समय ही गेड़ागर्दी चरम सीमा पर थी। बाद में अजीत चंद की भी हत्या कर दी थी इन्होंने। छप्पनवा राजा कल्याण चंद पंचम बनता है, ठीक है, सत्तर सौ उनतीस से सैंतालीस तक। यह अनपढ़ और गरीब था, डोटी में मजबूत मजदूरी करता था, ठीक है। जब यहाँ से इनके वंशज भाग के डोटी नेपाल गए थे तो वहीं रहने लगे। और जब यहाँ पर राजा का संकट छाने लगा, सारे आपस में हत्या कर दिए गए, तो फिर जगह जगह से इनकी खोज करके दोबारा ला के इन्हें गद्दी पर बिठाए गए, ठीक है। मणिकमल और पूरनमल गेड़ा को मरवाया था। जब जैसे ही इस गद्दी पे बिठाते हैं इसे, ये तुरंत ही इन दोनों गेड़ागर्दियों का अंत कर देते हैं, ठीक है। सभी चंद के वंशजों को मारने का आदेश दिया इसने, और इसने चंद जितने भी चंद वंशज के राजकुमार हैं और या चंद वंशज से संबंधित हैं, उनकी हत्या के लिए आदेश दे दिए थे, ठीक है। और इसने लोगों की आंखें निकलवा दिए थे। कहते कि कहा जाता है कि इसने जितनों के आंखें निकाले वो सात लोहे के कढ़ाई भर गए थे। बिजाड़ के लक्ष्मीपति जोशी के पुत्र शिवदेव जोशी को नौकरी पर रखा और सरबना परगने में कानून गो नियुक्त किया, ठीक है। जो बिजाड़ क्षेत्र अल्मोड़ा का है, वहाँ के जोशियों में से एक लक्ष्मीपति जोशी, उनके पुत्र शिवदेव जोशी को नौकरी पर रखा था। यही शिवदेव जोशी है, इन्हें अंत तक चंदवंश का संरक्षक की तरह कार्य करते हैं, ठीक है। कुछ समय बाद सरबना का सरदार नियुक्त करा शिवदेव जोशी को, ठीक है। उसके बाद फिर सत्रह सौ तैंतालीस में रोहिल्ला का आक्रमण शुरू हुआ।
और अल्मोड़ा पर अधिकार स्थापित कर लिया रोहिल्लाओं ने, ठीक है। सात माह तक रोहिल्लों ने अल्मोड़ा पर शासन किया। फिर कल्याण चंद वहाँ से भाग निकल गया था, ठीक है, गढ़वाल की ओर। और गढ़वाल में प्रदीप शाह राजा थे और उन्होंने उन्हें शरण दी और अपने खजानों से तीन लाख रुपए रोहिल्लों को दिया। उसके बाद रोहिल्ला यहाँ से गए, ठीक है। प्रदीप साहब यानी गढ़वाल ने पहली बार गढ़वाल ने कुमाऊं की सहायता की, वो भी धन से और जीवन से भी। उन्नीस सत्रह सौ पैंतालीस में शिवदेव जोशी ने पूरी तरह से खदेड़ा। सत्रह सौ तैंतालीस में रोहिल्ला आक्रमण हुआ और सत्रह सौ पैंतालीस तक शिवदेव जोशी ने पूरी तरह से सारे के सारे रोहिल्लों को खदेड़ लिया था इधर से, ठीक। अंतिम समय में राजा की आंखें फूट गई थी। कहते हैं कि जैसी करनी वैसी इसने सात कढ़ाई भर दिए थे लोगों की आंखें निकलवा के, अंत में इसकी आंखें भी वैसे ही हो गई, ठीक है। अपना मंद बुद्धि पुत्र दीपचंद शिवदेव जोशी को सौंपा और उसका संरक्षक नियुक्त किया, ठीक है। तो इसने दीपचंद को, शिवदेव जोशी को अपना मंदबुद्धि पुत्र शिव दीपचंद का क्या बना, संरक्षक बना दिया। इसीलिए कुमाऊं का बेरम खां कहा जाता है शिवदेव जोशी को। अगला राजा आता है दीपचंद, सत्रह सौ सैंतालीस से सत्रह सौ सतहत्तर राजा बनता है। इनका संरक्षक शिवदेव जोशी था, ठीक है। इसी के समय पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ। सेनापति हरिराम के नेतृत्व में पानीपत के युद्ध में सेना भेजी गई, ठीक है। नजीबुद्दौला ने नजीबाबाद हर्षदेव जोशी को रक्षा के लिए सौंपा, ठीक है। और इस राजा को फ्रांसीसी फ्रांसिस हैमिल्टन ने गुंगा शासक कहा। तो दीपचंद को फ्रांसिस हैमिल्टन ने क्या कहा? गुंगा शासक, ठीक है। सत्रह सौ चौंसठ में शिवदेव जोशी की मृत्यु के बाद रानी श्रृंगार मंजरी का दखल बढ़ा। रानी ने मोहन सिंह गुसाई को सेनापति नियुक्त किया और परमानंद बिष्ट को दीवान बनाया था। जोशियों का इस्तीफा हुआ और मोहन सिंह गुसाई सर्वेसर्वा हुआ। दीपचंद को जेल में डाल दिया, ठीक है। जोशी बंधु हर्षदेव जोशी और जय कृष्ण जोशी को अलग किया। जय कृष्ण जोशी की हत्या करवा दी थी। हर्षदेव जोशी को मृत्युदंड और लाल सिंह के कहने पर उम्र कैद में बदल दिया था, ठीक है। और जो अपने जीवन के अंतिम समय में दीपचंद जोशी को सिराकोट के किले में बंद कर दिया गया और वहीं तड़प तड़प कर इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। फिर राज्य का अठ अठावनवा राजा आता है मोहन चंद, सत्रह सौ सतहत्तर से सत्रह सौ उनासी तक का राजा बनता है। खूनी शासन और असंतुष्ट प्रजा रही थी इसके शासनकाल में। हर्षदेव जोशी ने डोटी और गढ़वाल से मदद मांगी थी, ठीक है।
गढ़ नरेश ललित शाह से बगवाली पोखर के युद्ध में हारा मोहन चंद, ठीक है। और ललित शाह के पुत्र प्रद्युम्न शाह को दीपचंद का दत्तक पुत्र बनाकर चंद गद्दी पर बिठाया गया, ठीक है, प्रद्युम्न चंद के नाम से। ये बगवाली पोखर का युद्ध हुआ था सत्रह सौ उनासी में, ठीक है। और इस युद्ध में, इस युद्ध के बाद गढ़वाल और कुमाऊं में एक ही साम्राज्य हो गया, बस राजा का नाम बदल गया। ललित शाह के चार पुत्रों में से एक पुत्र गढ़वाल में और एक पुत्र प्रद्युमन शाह प्रद्युमन चंद के नाम पर कुमाऊं की गद्दी पर बैठ गया। उनसाठवां राजा प्रद्युमन चंद सत्रह सौ उनासी से सत्रह सौ छियासी तक राजा बना। मोहन चंद इलाहाबाद गया, वहाँ से नागा साधुओं की सेना लेकर आया, फिर भी पराजित हुआ। कहने का मतलब मोहन चंद यहाँ से जब बगवाली पोखर के युद्ध में हार गया तो उसके बाद इलाहाबाद जाके उसने नागा साधुओं की सेना लेके आया और पुनः युद्ध में पराजित हुआ था, ठीक है। तो क्वेश्चन बनता है कि कौन सा राजा ऐसा था जिसने नागा साधुओं की सेना के साथ युद्ध किया, तो ये था प्रद्युमन चंद। और नागा साधु को लाने वाला कौन था? मोहन चंद, ठीक है। अब इस राजा के गढ़वाल नरेश और अपने जयकीर्त शाह से संबंध बिगड़ गए। कहने का मतलब जो प्रद्युमन चंद था, इसके संबंध उसके बड़े भाई जयकीर्त शाह गढ़वाल नरेश से बिगड़ गए थे, ठीक है। इसके पीछे इन्हीं के अपने षड्यंत्रकारी कृत्य थे। जयकीर्त शाह ने षड्यंत्र से दुखी होकर रघुनाथ मंदिर में आत्महत्या की। तो ये गढ़वाल में जो रघुनाथ मंदिर है वहाँ पर जयकीर्त शाह ने क्या कर दी थी? आत्महत्या कर दी थी। और प्रद्युमन शाह गढ़वाल, और इसके बाद फिर क्या होता है, ये जो प्रद्युमन शाह था यहाँ की गद्दी ये शिवदेव जोशी को दे के गढ़वाल को चले जा, माफ़ कीजिए, हर्षदेव के को दे के गढ़वाल को चले जाता है, ठीक। और मोहन चंद पुनः आक्रमण करके हर्षदेव जोशी को यहाँ हरा के कुमाऊं में पुनः अपना राज्य स्थापित कर लेते हैं, ठीक है। साठवां राजा मोहन चंद यानी सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ अठासी तक दो बार गद्दी पर बैठने वाला एकमात्र राजा था मोहन चंद, ठीक है। हर्षदेव जोशी ने आक्रमण किया, मोहन चंद को बंदी बनाया और लाल सिंह गोसाई और उसका भतीजा महेंद्र चंद को रामपुर भेज दिया। हर्षदेव जोशी ने उद्योग चंद के रिश्तेदार शिव सिंह को राजा बनाया, ठीक है। ये शिवचंद के नाम से ये अंतिम राजा था शिवचंद।
शिवचंद सत्रह सौ अठासी से अठासी तक ही कुछ ही महीनों के लिए रहता है। राजा को मिट्टी का महादेव कहा गया, यानी शिवचंद को मिट्टी का महादेव कहा गया है, ठीक। लाल सिंह रामपुर के नवाब की सेना के साथ वापस आया और हर्षदेव गढ़वाल को भागा और इसी समय ये शिवचंद न जाने कहाँ गायब हुआ कि इसका कोई पता नहीं चलता, ठीक है। और मोहन चंद का बेटा महेंद्र चंद को गद्दी पर बैठाया। तो कहने का मतलब जो अंतिम राजा था, बासठवां राजा शिवचंद के बाद महेंद्र चंद, ठीक, ये चंद वंश का राजा बनता है। बासठवां राजा महेंद्र चंद्र सत्रह सौ अठासी से नब्बे के बीच नेपाल के शासक रण बहादुर शाह का कुमाऊं पर अधिकार हुआ और महेंद्र चंद्र तराई की ओर भागा था, ठीक है। सत्रह सौ नब्बे से फिर सत्रह सौ पंद्रह तक, माफ़ कीजिए अठारह सौ पंद्रह तक कुमाऊं पर गोरखा शासन रहा और अठारह सौ पंद्रह से आज़ादी तक यानी उन्नीस सौ सैंतालीस तक ब्रिटिश शासन रहा, ठीक है। इसी के साथ हमने आज चंदवंश के क्रमवार राजा और उनके समय के कुछ महत्वपूर्ण घटनाओं को देखा और एक वीडियो और लेके आऊँगा जो शॉर्ट वीडियो होगा और इसमें से कुछ जो कहते हैं ना कि छठे हुए राजाओं का जो बीस बाईस राजा हैं उनके समय का कुछ महत्वपूर्ण का कार्य और उनके समय के कुछ जो विशेष योगदान थे उनको लेकर पुनः एक पाठ और बनाया जाएगा, ठीक है। तब तक के लिए आप इसमें जो भी सुपिशियंस राजा के क्रमवार और उनके किए गए कार्य और समय को जान लें, ठीक, जो एग्जाम के हिसाब से बहुत महत्वपूर्ण है कि इसी के हिसाब से आप चंद को गोर माफ़ कीजिए पवार से और पवार को दिल्ली सल्तनत या चंद पवार को दिल्ली के से लेके मुगल तक जोड़ सकते हैं, जो आपको कहीं ना कहीं एग्जाम के हिसाब से कनेक्ट करने में बहुत सहयोग होगा, ठीक। तो साथियों, ये था चंद साम्राज्य और उनके राजाओं का क्रम और उनके राजाओं द्वारा किया गया कुछ महत्वपूर्ण कार्य, योगदान, ठीक है। और वंशावली के आधार पर आपने जो भी अभी तक पढ़ा है ये आपको एग्जाम में कहीं ना कहीं बहुत ही सहयोगी साबित होगा, ठीक है। बहुत जल्दी इसका एक पार्ट और लेके आऊँगा, उसके बाद फिर हम लोग क्वेश्चन आंसर्स यानी वन लाइनर फॉर्म में और कहते हैं ना एग्जाम ओरिएंटेड एग्जाम फैक्ट की तरह शुरू करेंगे, जो ऑल उत्तराखंड एग्जाम के हिसाब से होगा, ठीक है। So good luck, have a nice day. I hope कि आपको ये पसंद आएगा और आपको इसमें सहयोग मिलेगा, ठीक है। गुड लक, आपका दिन शुभ हो।